हे नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है प्रिंस और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ एक बहुत ही अफोडेबल स्मार्ट बैंड तो यह है शाओमी की तरफ से मी स्मार्ट बैंड 3 आए तो बेसिकली यह मी बैंड 3 का एक टोन डाउन वेर HRX Edition तो यह आप उसी का एक Upgraded Model मान सकते हैं इस साल वाला वेरियंट है यह बस HRX Edition नहीं है तो इसलिए इसको 3i करके यह लोग मार्केट कर रहे हैं तो यहाँ पे आप लोगों को मिलती है box के अंदर documentation जो की सिर्फ उसमें QR code है काम की चीज़ जिससे आप app download कर सकते हैं उसके Mi Band 4 की तरह AMOLED display तो है लेकिन colorful display नहीं है सिर्फ monochrome display तो black and white ही दिखेगा आपको तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देख सकते हो band already on है मतलब मैंने जैसे ही निकाल रहा already on है box में on ही था band तो हमें on करने की ज़रत नहीं बढ़ी तो इस तरीके से आप इसको निकाल सकते ह और यह जो band है यह देख सकते हो अब जो band की quality है आप लोग को पतायता हूं कैसी है मुझे तो काफी soft लग रहा है silicon जो इसका touch करने में तो काफी comfortable सा लग रहा है बाकी जब हम इसको wrist पहनेंगे तो आप देख पाएंगे कि कितना comfortable है बाकी band ठीक है इसकी width वगरा बिल्कुल बिल्कुल smart band की तरह ही है जैसा होना चाहिए तो stylish भी लग रहा है काफी और नीचे वही pin वाला system है lock करने के लिए जो की बहुत ठीक रहता है कभी भी आपका band खुलता नहीं है तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने band को पहन लिया है और मुझे band काफी अच्छा लग रहा ह अगर आपके पास android phone है तो play store से कर लीजिए मेरी तरह iphone है तो आप app store से कर लीजिए तो app store से download करने के बाद first time में आपको band को phone के पास रखना पड़ेगा band खुद बाखुद detect हो जाएगा phone के through तो आप देख सकते है कुछ इस तरीके से आपको pair करना है मतलब phone के उपर नहीं थोड़ी बहुत दिर में बैटरी की बात करूँ तो तकरीबन 20 दिन चल जाती है बैटरी यहाँ पर उपर देख सकते हो 23% है और इस तरीके का आपका me band है आप सारी चीज़े control कर पाएंगे अपने smartphone से band काफी comfortable है मतलब आप इस band के through आपने wrist पे पहन के workout भी कर सकते हो तो आ water resistant है तो यहाँ पर मैं आप लोगों को इसके कुछ features बता देता हूं देख सकते हैं यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जैसे आप swipe up करेंगे touch screen display है amoled display है लेकिन black and white display है me band 4 की तरह colorful नहीं है क्योंकि band भी तो आपको फिर 1300 रुपे में ही मिल रहा है तो यहाँ पर आप left right swipe करके चीज़े access कर सकते हैं और up down swap कर गें यहाँ पर आपको screens भी मिल जाती है screens basically watch faces से मेरा मतलब है तो आपको 3-4 watch faces मिल जाते हैं जाता कमाल के तो नहीं है लेकिन information wise आप यहाँ पर check कर सकते हैं अब black and white display में और इतनी पतली सी width पर आप क्या ही expect कर लोगे but still आपको काफी चीज है वही मुझे लगी कि इसमें heart rate sensor होता तो perfect package रहता आपका budget tight है तो आप इसे ले सकते हो otherwise Mi Band 4 की तरफ जा सकते हो दोस्तों I hope आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को दीजे एक बड़ा सा like मेरा ना में Prince चैनल को subscribe नहीं किया है जो कर लीजिए मैं मिलता हूँ सभी को next वीडियो में बाई बाई जय हिंद वंदे मात्रम